Students, today we will start with exercise 14.3. In this exercise we will learn how to divide the monomial with monomial, binomial with binomial and binomial with binomial also. तो सबसे पहले हम मोनोमियल विद मोनोमियल देखते हैं। तो मोनोमियल विद मोनोमियल में आपने क्या करना है, ट्वेंटी ये हमने न्यूमरेटर डिनोमिनेटर की फॉर्म में लिख दिया डिवाइड में, तो ट्वेंटी एट टू ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है। अब आपने इसमें x की पावर फोर है और ये x की पावर वन है, मतलब कुछ नहीं है, तो आपने क्या करना है, तो फोर माइनस वन आपका थ्री आ जाएगा। या आप इसे सीधा ऐसे भी समझ सकते हैं, x की पावर फोर का मतलब क्या होता है, चार एक्स हो गए, x into x into x, और नीचे आपका x है, तो एक x से x cancel हो गया, थ्री एक्स बच गए, यानी x की पावर थ्री। या सीधा आप फोर माइनस वन भी कर सकते हो, जैसे हमने एक्सपोनेंट वाले चैप्टर में किया हुआ है कि आपका थ्री की पावर फाइव और थ्री की पावर टू, क्योंकि डिवीज़न में आपकी पावर्स जो है माइनस हो जाती है, फाइव माइनस टू थ्री। तो ऐसे ही अगर आपका यहाँ पे x है तो x की पावर फाइव और x की पावर टू है, तो फाइव माइनस टू हो जाएगा x की पावर, तो x की पावर थ्री हो जाएगा। सेम वे आपने थर्टी सिक्स और नाइन है, ये आपका नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स और y क्या है थ्री माइनस टू यानी वन आ गया। नेक्स्ट में भी आपका इलेवन सिक्स सिक्सटी सिक्स है, अब p यहाँ पे है और यहाँ पे नहीं है, तो ये आपका p same रहेगा, बट q आपका टू माइनस वन और r का भी थ्री माइनस टू यानी वन आ जाएगा। सेम वे आप ये वाली कैलकुलेशन कर सकते हो, बहुत ईजी है। ए की पावर एट है, यहाँ पे ए की पावर सिक्स है, तो एट माइनस सिक्स यानी टू आपका आ गया, और बी की पावर एट माइनस फोर यानी, तो ये ध्यान रखना कि बी की पावर बी से और ए की पावर ए से ही माइनस होंगे आपकी। तो यहाँ पे आपका, यहाँ पे आपकी z की पावर थ्री थी, z की पावर थ्री थी, तो इसको आप पूरा कैंसिल कर सकते हो, या थ्री माइनस थ्री ज़ीरो होता है और ज़ीरो पावर मतलब वन होता है, तो आप ऐसे भी देख सकते हो। नाउ अब आपने क्या करना है, फाइव एक्स की square minus six x upon three x. अब आपने ये बाइनोमियल करना है। अब आप एक बात सबसे पहले ये ध्यान रख लो, अदरवाइज आप बार बार मिस्टेक करोगे और हमेशा करते रहोगे नाइन्थ टेंथ तक, कि ये आपकी बाइनोमियल है, इसको आप ब्रैकेट में रखोगे हमेशा। बाइनोमियल को वैसे भी हमेशा ब्रैकेट में रखना चाहिए। तो इसका क्या है कि बाइनोमियल का एक हिस्सा, बाइनोमियल की एक टर्म, क्योंकि बाइनोमियल मीन्स दो टर्म्स होती हैं जिसमें तभी हम बाइनोमियल बोलते हैं उस एक्सप्रेशन को, तो ये आपकी एक टर्म जो है किसी भी से भी ऐसे मोनोमियल नहीं कटेगी कि आप इसे x से x काट दो और थ्री टू द सिक्स काट दो, ये कभी नहीं होगा। तो बाइनोमियल से कैंसिलेशन कैसे होगी? बाइनोमियल से कैंसिलेशन करने का तरीका क्या है कि आप जो है इसमें से कॉमन लोगे पहले। अब फाइव एक्स स्क्वायर और सिक्स एक्स में से आपका क्या कॉमन है, एक्स कॉमन आ रहा है, तो जब आपने एक्स कॉमन ले लिया तो आपका अंदर क्या बचा, फाइव एक्स और इसमें से सिक्स। तो अब आपने जो कॉमन लिया है ना वो पोर्शन आपका यहाँ से कटेगा।
आपका अगेन जो अंदर बाइनोमियल बच गया उसका भी कोई पोर्शन आपका नहीं कटेगा। तो अगर आप सोचो यहाँ पे थ्री वन द थ्री और थ्री टू द सिक्स कर दो, नहीं होगा ये। तो एक चीज़ मैं अगेन रिपीट कर रही हूँ कि बाइनोमियल की एक टर्म आपकी इससे कभी नहीं कटेगी। जो पार्ट आप कॉमन लोगे वो कैंसिल होगा इससे। तो आपका एक्स एक्स कैंसिल हो गया तो वन बाई थ्री ये बच गया। अगेन आपका ये है, इसमें से आप फिर से ये ट्राइनोमियल है, अगेन ट्राइनोमियल का कोई हिस्सा कि आप सोचो वाई फोर से वाई फोर काट दे तो कट जाएगा, नहीं कैंसिल होगा। तो आपने क्या करना है, पहले इनमें से आप कॉमन लोगे, तो कॉमन आप देख रहे हो वाई फोर आपका कॉमन आ रहा है और अंदर क्या बच गया ये सब। तो अब जो आपने कॉमन लिया है वो पोर्शन आप इससे काटोगे और अंदर वाला एज it is आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट में भी हमने सेम किया है कि ये आपका एट इंटू दिस था, तो आपने इन तीनों में से कॉमन लिया, x square y square z square आ रहा था, तो आपका अंदर क्या बचा, क्योंकि इसमें तीन एक्स थे तो एक अंदर आ गया, इसमें वाई तीन थे तो एक अंदर आ गया, जेड तीन थे तो ये अंदर आ गया। तो अगेन आप इसका कोई भी पार्ट जो है ट्राइनोमियल का नहीं काट सकते, ये जो कॉमन लिया है ये इससे कट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर, जेड स्क्वायर से जेड स्क्वायर कट गया और फोर टू ज़ा एट आ गया, तो ये टू बच गया और ये ब्रैकेट वाला बच गया। नेक्स्ट में भी आपने क्या किया, इसमें से कॉमन ले लिया और फिर आपने कैंसिलेशन की। Now question number three, work out the following divisions कि ten x minus twenty five divided five. तो अब अगेन हम यहाँ पे नहीं काट सकते कि आप ये फाइव से ना टेन को काट सकते हो ना फाइव से ट्वेंटी फाइव को कैंसिल कर सकते हो। तो इसमें से आप कॉमन लोगे पहले, तो फाइव कॉमन ले लिया तो टू एक्स माइनस फाइव आ गया आपका। तो अब ये फाइव आपका इससे कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्ट में आपका देखते हैं कि आपने अगेन इस बाइनोमियल से आपने कॉमन लिया तो और नीचे भी आपकी इस बार बाइनोमियल ही है, तो अब बाइनोमियल से ऊपर भी सेम रह गई आपकी नीचे भी, तो ये पूरी बाइनोमियल आपकी बाइनोमियल से कैंसिल हो जाएगी और आपका आंसर फाइव बच गया। नेक्स्ट में भी आपका ऐसे ही है कि जब आपने six y plus twenty one में से कॉमन लिया, क्योंकि थ्री कॉमन आ रहा है तो थ्री आपने कॉमन ले लिया तो थ्री टू द सिक्स और थ्री सेवन द ट्वेंटी वन, तो ये आपका अब आप देखेंगे ये नीचे वाली बाइनोमियल से सेम आ रही है, तो ये पूरी बाइनोमियल आपकी कैंसिल हो जाएगी। तो एक चीज़ फिर से आपको बता दूं कि पूरी बाइनोमियल अगर आपकी बाइनोमियल से कटेगी, उसका एक पार्ट कभी भी दूसरे से नहीं कटेगा, उसकी एक टर्म आपकी कभी दूसरे से कैंसिल नहीं होगी। सेम वे आपने यहाँ पे थ्री ए माइनस ट्वेल्व था तो यहाँ पे आपने थ्री कॉमन ले लिया और यहाँ पे फाइव बी माइनस थर्टी में से फाइव कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे आपने फिर ये ए माइनस फोर आपका सेम बन गया, इधर से बी माइनस सिक्स, तो ये इधर से कैंसिल हो गया नाइन्टी सिक्स के टेबल में, पहले ये थ्री से कैंसिल किया और फिर आपका फोर्टी एट टू ज़ा नाइन्टी सिक्स आ गया, तो ये आपका आंसर आ गया।
Now question number four. तो ये आपने अगेन ये इस पूरे को इससे डिवाइड करना है, तो इसमें तो आपका सेम ही दिख रहा है कि आपकी बाइनोमियल सेम है, तो ये कैंसिल हो गई, आंसर आ गया। नेक्स्ट भी आपका सेम है कि आपकी एक बाइनोमियल ये और ये, ये वाली और ये वाली सेम है, तो कट गई और बाकी बच गया। तो इस क्वेश्चन में तो आपका बहुत आसान है कि आपकी सेम बाइनोमियल ऑलरेडी दे रखी है तो वो आपकी कैंसिल हो जाएगी और जो बच गया वो आपका आंसर है। Now next question, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है और कॉम्प्लिकेटेड भी है। फैक्टराइज द एक्सप्रेशन. अब इसमें आपका जो आपने हमने 14.2 में Factorisation सीखी है वो यूज़ होंगे कि फैक्टराइज करना है एंड then divide. अब आपने सबसे पहले इसको फैक्टराइज करना है क्योंकि आप y plus five से, अब अगेन बेटा फिर मैं समझा रही हूँ कि आपका ये ट्राइनोमियल है, ये बाइनोमियल है, तो बाइनोमियल का कोई भी एक टर्म आपके ट्राइनोमियल से नहीं कैंसिल होगा कि आप सोचो फाइव से फाइव टू ज़ा टेन कैंसिल कर सकते हैं या y से ये y cancel कर सकते हैं, नो इट्स नॉट पॉसिबल. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको फैक्टराइज करेंगे। अब इसको फैक्टराइज करने का तरीका हमने लास्ट एक्सरसाइज में सीखा था कि इसमें टेन किसी की स्क्वायर तो बन नहीं रहा है, तो आइडेंटिटी यूज़ नहीं हो सकती, तो इसको हम मिडल टर्म स्प्लिट से करेंगे कि आपका जो है अगर इसमें सम आपका सेवन आना चाहिए और प्रोडक्ट आपका कितना आना चाहिए, टेन आना चाहिए। तो आपके दो नंबर फाइव और टू ऐसे ही हैं, फाइव और टू, तो फाइव प्लस टू सेवन होता है, फाइव इंटू टू टेन, तो ये सेवन वाई को हम क्या लिख लेंगे, five y plus two y. तो अब हम रीग्रुपिंग करेंगे कि इनके दो, दो दो के ग्रुप्स बना लेंगे, इन दोनों में से कॉमन लेंगे हम, y आ गया तो y plus five अंदर बच गया, इन दोनों में से कॉमन टू ले लिया तो y plus five, तो y plus five फिर से कॉमन ले लेंगे तो अंदर y plus two बच गया। तो अब आपकी देखो एक y plus five binomial ऊपर बन गई और नीचे तो पहले से ही थी, तो ये पूरी बाइनोमियल आपकी सेम है तो ये कैंसिल होगी, तो y plus two आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट सेकेंड पार्ट आपका अगेन बिल्कुल सेम है कि आपने इस ऊपर वाले को मिडल टर्म स्प्लिट से आपने कर दिया, तो इसमें आपका सम आपका कितना आना चाहिए, माइनस फोर्टीन आना चाहिए और प्रोडक्ट कितना आना चाहिए, माइनस थर्टी टू। तो माइनस फोर्टीन था ये आपका। तो अब हमने दो नंबर कौन से लिए हैं, माइनस सिक्सटीन और टू, क्योंकि माइनस सिक्सटीन प्लस टू आपका माइनस फोर्टीन होता है और minus sixteen into two minus thirty two. तो माइनस फोर्टीन एम को हम क्या लिखेंगे, minus sixteen m plus two. तो अगेन हम इन दोनों में से कॉमन ले लिया तो एम आ गया और इन दोनों में से कॉमन टू ले लिया तो ये बन गया, तो एम माइनस सिक्सटीन कॉमन आ गया तो एम प्लस टू आपका बच गया। तो ये एम प्लस टू से एम प्लस टू कैंसिल हो गया। सेम आपका नेक्स्ट है कि आपने इस ऊपर वाले को मिडल टर्म स्प्लिट से कर देना है। नेक्स्ट भी आपका सेम है, बट इसमें डिफरेंस ये है कि आपने सबसे पहले उसमें फाइव कॉमन ले लिया क्योंकि आपका फाइव कॉमन आ रहा था, फाइव कॉमन आ गया तो हमने p square minus five p plus four बन गया अंदर। तो अब आपने इसको मिडल टर्म से स्प्लिट से कर देना है। इसमें आपका सम माइनस फाइव आना चाहिए और प्रोडक्ट आपका कितना आना चाहिए? फोर आना चाहिए। तो हमने दो नंबर लिए, माइनस फोर, माइनस वन। तो माइनस फाइव पी को हमने क्या लिखा? Minus four P minus P. तो आपने इन दोनों को ग्रुप किया, इन दोनों को ग्रुपिंग की, तो आपने कॉमन लिया और इस तरह आपका ये सॉल्व हो गया। नेक्स्ट भी आपका अगेन सेम है कि इस वाली चीज़ को आपने मिडल टर्म स्प्लिट से किया, तो ये आपके सम सिक्स बनना चाहिए और प्रोडक्ट आपका माइनस सिक्सटीन। तो हमने एट और माइनस टू दो नंबर लिए हैं, तो एट माइनस टू सिक्स होता है और eight into minus two minus sixteen multiply करके आएगा। तो अगेन आपने रीग्रुपिंग से इन दोनों को ग्रुप करके कॉमन लिया और आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट में आपका क्या है, five P Q P square minus Q square. अब आप यहाँ आइडेंटिटी यूज़ कर सकते हो क्योंकि P square minus Q square क्या होता है, अगेन वो जैसे मैंने समझाया था कि आप इन दोनों स्क्वायर को भूल जाओ और P minus Q P plus Q, तो पी प्लस क्यू आपका नीचे भी था, कैंसिल हो गया और you will get your answer. Now next part है आपका ये है, तो अगेन इसमें नाइन एक्स स्क्वायर जो है आपका क्या बन जाएगा, थ्री एक्स की होल स्क्वायर, और सिक्सटीन वाई स्क्वायर क्या बनेगा, फोर वाई की होल स्क्वायर। तो अगेन ये स्क्वायर भूल जाओ आप, तो जो ब्रैकेट में है थ्री एक्स और फोर वाई उन दोनों को एक बार माइनस कर दिया, उन दोनों को प्लस भी कर दिया, तो ये आपका कैंसिल हो गया और you will get your answer. Next वाले में इसमें आपने अगेन पहले सबसे पहले क्या करना है कि आपने टू कॉमन ले लेना है, क्योंकि फिफ्टी किसी भी चीज़ की स्क्वायर नहीं होता और नाइन्टी एट भी किसी चीज़ की स्क्वायर नहीं होता। तो टू कॉमन लेने से क्या हुआ, अंदर ट्वेंटी फाइव वाई स्क्वायर हो गया और फोर्टी नाइन। तो अब ट्वेंटी फाइव का आप क्या लिख सकते हो, फाइव वाई की होल स्क्वायर, और फोर्टी नाइन को क्या लिख सकते हैं, सेवन की स्क्वायर। तो अब आप देखो ये फिर से स्क्वायर दोनों की भूल जाओ और ये जो ब्रैकेट के अंदर है फाइव वाई और सेवन, तो एक बार इन दोनों को प्लस कर दिया, एक बार इन दोनों को माइनस कर दिया, यानी five y minus seven, five y plus seven. तो ये आपका सेम कैंसिल हो गया and you will get your answer. Thank you.